ओए, सब ठीक ठाक? चिट्ठियाँ लिखना तो तुझे याद ही नहीं रहता। वैसे आज 11 फरवरी है, तुझे याद भी है इस तारीख को क्या हुआ था?
तेरी मेरी गल आए होगी मशहूर, करना कभी तू मुझे नजरों से दूर। किथे चलिए तू, किथे चलिए तू, किथे चलिए। जानदा है दिल ये तो जान दिया तू, तेरे बिना मैं ना रहूं मेरे बिना तू। किथे चलिए तू, किथे चलिए तू, किथे चलिए। काटू कैसे राता ओ सावरे, जिया नहीं जाता सुन बावरे। के रातां लंबिया लंबिया रे, कटे तेरे संगिया संगिया रे। के रातां लंबिया लंबिया रे, कटे तेरे संगिया संगिया रे।
Hey guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ new year party makeup look. आप देख सकते हो बहुत ब्यूटीफुल सा ये पार्टी मेकअप लुक है। आप कोई भी पार्टी फंक्शन में इस मेकअप लुक को क्रिएट करके जा सकते हो। आज मैंने स्मोकी आई लुक क्रिएट करने की कोशिश की है, तो I hope कि ये मेकअप लुक आप लोगों को अच्छा लगे। आप चाहो तो इस तरीके का कोई भी आउटफिट के साथ इस मेकअप लुक को बहुत आराम से आप क्रिएट कर सकते हो। मैंने आपको बहुत ईजी वे में ये मेकअप लुक समझाने की कोशिश की है। एंड डियर, क्योंकि ये स्मोकी आई लुक है तो ये अपने आप में ही बहुत ब्यूटीफुल सा ये I look create हो जाता है। ये बहुत ब्यूटीफुल सा ये मेकअप लुक लगता है। तो अगर आप लोगों को भी स्मोकी आई लुक क्रिएट करना पसंद है तो चलिए देखते हैं कि मैंने इस मेकअप को कैसे क्रिएट किया है। हे गाइस, तो सबसे पहले मैंने अच्छी तरीके से अपने फेस को फेस वॉश के साथ मैंने वॉश किया था। अब मैं टोनर अप्लाई कर रही हूँ। तो अच्छी तरीके से मैं टोनर को अप्लाई करने के बाद इसको ड्राई होने के लिए अपने फेस पे छोड़ दूँगी एंड थोड़ा सा मैं उसको डैप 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 कर दूँगी। एंड उसके बाद फिर मैं मॉइस्चराइज़र क्रीम अप्लाई कर रही हूँ। ये लैक्मे का पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र क्रीम है। काफ़ी लाइट वेट ये मॉइस्चराइज़र क्रीम है एंड काफ़ी अफोर्डेबल भी है एंड बेस्ट वाला है। तो अगर आप कोई भी स्किन टाइप के हो तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। ये बहुत अच्छा वाला आ, ये वाला मॉइस्चराइज़र है, तो आप इसको एक बार ट्राई करना। फिर मैं लिप बाम अप्लाई करूँगी। तो मेकअप करने से पहले आपको ज़रूर लिप बाम अप्लाई कर लेना चाहिए। एंड अब मैं मेकअप स्टार्ट करने वाली हूँ, तो उससे पहले मैं सबसे पहले मैं प्राइमर अप्लाई करूँगी। तो ये स्विच ब्यूटी का हाईलाइटिंग प्राइमर है, तो इसको मैं अच्छी तरीके से अप्लाई करूँगी। डियर, ये बिल्कुल भी you know thick नहीं है, बहुत क्रीमी इस, इसका टेक्सचर है। तो आप देख सकते हो कि मैं इसको फिंगर के साथ बहुत आराम से मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ। ये काफ़ी इजीली ब्लेंड भी हो जाता है।
तो आप देख सकते हो कि मैं इसको किस तरीके से कितना ईजिली मैं इसको ब्लेंड कर पा रही हूँ। एंड उसके बाद फिर मैं फाउंडेशन के लिए मैं बार्टिक का फाउंडेशन ले रही हूँ, क्योंकि मुझे आज थोड़ा सा फुल कवरेज चाहिए था, क्योंकि नाइट मेकअप कर रहे हैं, पार्टी मेकअप है ये। तो अगर नाइट का मेकअप है तो फिर आपको फुल कवरेज ही you know foundation वगैरह लगाना चाहिए। तो ये काफ़ी अच्छा वाला फाउंडेशन है, मुझे बहुत पसंद है, मैं इसको काफ़ी ट्राई कर चुकी हूँ। तो इसको फिर मैं अच्छी तरीके से ब्रश के साथ ही मैं ब्लेंड कर रही हूँ। आप कभी भी अपने जब फाउंडेशन आप अप्लाई करो तो कभी भी आप अपने नेक या फिर ईयर वगैरह को कभी अवॉइड मत करना, नहीं तो आपका फेस काफ़ी ब्यूटीफुल दिखेगा एंड काफ़ी गोरा चिट्टा दिखेगा, बट आपका नेक एंड ईयर का कलर उससे डाउन दिखेगा तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखेगा। एंड फिर मैं कंसीलर के लिए ब्लू हेवन का कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। तो अच्छी तरीके से मैंने कंसीलर को अप्लाई कर लिया। कंसीलर आपको जहाँ जहाँ ज़रूरत है आपको वहाँ लगाना चाहिए। अगर आपको डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है तो आप वहाँ पे भी लगाओ। अगर आपको अपने फेस को शार्प दिखाने की ज़रूरत है, अगर आपको अच्छा लगता है तो फिर आप अपने चीक के पास भी कंसीलर को अप्लाई कर सकते हो। एंड या मैंने क्या किया था ना कि मैं कंसीलर को अप्लाई करने के बाद मैं तुरंत ही मैंने उसको ब्लेंड नहीं किया था, मैंने उसको थोड़ी देर के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ दिया, तब तक कि मैं अपना आईब्रोज़ को मैंने फिल कर लिया था। एंड अब मैं जाके उसको ब्लेंड कर रही हूँ, क्योंकि मैंने अच्छी तरीके से अपने आईब्रोज़ को फिल कर लिया है। इससे क्या होता है ना कि अगर आप फाउंडेशन को थोड़ी देर के लिए बस अगर आप ड्राई होने के लिए छोड़ देते हो तो फिर वो और भी ज़्यादा अच्छा कवरेज देता है। तो मैंने इसको अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लिया है, आप देख सकते हो बहुत ईजिली ये ब्लेंड हो जाता है। एंड अब मैं इसके बाद अपने पूरे फेस को सेट करने के लिए मैं कॉम्पैक्ट पाउडर ले रही हूँ। इससे मैं अच्छी तरीके से अपने पूरे बेस को मैंने जो भी कंसीलर एंड फाउंडेशन मैंने जो भी अप्लाई किया है उसको सेट करने के लिए वो क्रीज ना कर जाए। तो आपको फाउंडेशन के बाद एंड कंसीलर लगाने के बाद आपको कॉम्पैक्ट ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर आप ज़रूर अपने फेस पे लगाओ। एंड इसके बाद आप चाहो तो अपना सेटिंग स्प्रे भी आप लगा सकते हो ताकि आपका मेकअप और भी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाए। तो फिर मैंने अच्छी तरीके से अपने फेस पे, नेक पे, ईयर पे, सारी जगहों पे मैंने अच्छी तरीके से कॉम्पैक्ट को भी अप्लाई कर लिया है। अब मैं अपना आई मेकअप करने वाली हूँ। तो मैंने लिया है स्विच ब्यूटी का ये
आई शैडो पैलेट है, इसमें मेरा शेड नंबर है फोर।
तो मैं एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से मैं अपने पूरे क्रीज पे मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ। मैंने काफ़ी लाइट कलर लिया था, ये ये ऑरेंजी लाइट कलर है। तो इसको मैं अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी अपने दोनों क्रीज पे। आप देख सकते हो मैं पूरे आईलिड पे मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। बहुत ईजिली आप बहुत आराम से आप अप्लाई करो। एंड उसके बाद फिर मैं काजल अप्लाई कर रही हूँ।
आप देख सकते हो कि मैं किस तरीके से काजल अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि डियर आज मुझे स्मोकी आई लुक क्रिएट करना है। बहुत इजी है ये स्मोकी आई लुक क्रिएट करना एंड जितना इजी ये लुक क्रिएट करना है उतना ही ब्यूटीफुल ये वाला I look लगता है। ये वाला मुझे personally smoky eye look you know create करना बहुत अच्छा लगता है एंड मुझे बहुत ब्यूटीफुल भी लगता है। तो आप देख सकते हो मैंने काजल अप्लाई कर लिया एंड उसके बाद फिर मैंने एक स्मॉल ब्रश लेके एंड फिर मैंने जो काजल को जो मैंने अप्लाई किया ना, मैं बस उसको आप देख सकते हो कि मैं फिंगर अपने आईज़ के पास रख के एंड उसके बाद फिर मैं उसको धीरे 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 करके मैं उसको नीचे की तरफ मैं ब्लेंड कर रही हूँ। आपको बिल्कुल भी ज़्यादा ऊपर नहीं जाना है, ना ज़्यादा आपको बाहर करना है। बस आपने जहाँ पे काजल को अप्लाई किया है बस आप नीचे की डायरेक्शन में उसको आप ब्लेंड करते जाओ, तभी आप बहुत ब्यूटीफुल आप I look create कर सकते हो। अब मैं फिर से उसी काजल के ऊपर मैंने ब्लैक कलर लेके एंड उसको बस मैं पुट कर रही हूँ, आप देख सकते हो, ताकि मेरा मैंने जो काजल अप्लाई किया वो इधर उधर फैले ना एंड एक जगह पे टिका रहे। एंड uh, मैंने जो कलर अप्लाई किया है इसकी वजह से वो काफ़ी मैट भी हो गया था। एंड फिर से मैंने उसी आई शैडो पैलेट में से मैंने जो पहले जो कलर अप्लाई किया था लाइट ऑरेंज कलर, उसको फिर से मैं बस ब्लेंड कर रही हूँ ताकि दोनों कलर आपस में ब्लेंड वन लगे, दोनों अलग अलग ना दिखे कि ऊपर एंड नीचे का ब्लैक कलर दोनों अलग अलग बिल्कुल ना दिखे। एंड उसके बाद फिर मैं ब्लैक कलर लेके अपने लोअर वाटर लाइन को मैं स्मच कर रही हूँ। अब मेरा मेकअप हो चुका है कंप्लीट। तो आपने देखा कितना इजी है ये
स्मोकी आई लुक क्रिएट करना। एंड फिर से मैंने ब्लैक काजल अप्लाई कर लिया। अब मैं ब्लश अप्लाई कर रही हूँ, तो ब्लश को मैं ज़्यादा ओवर नहीं करने वाली आज। तो अच्छी तरीके से मैंने अपने जो दोनों चीक पे ब्लश को अप्लाई कर लिया है। एंड या अब मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है आपका हाइलाइटर, क्योंकि नाइट मेकअप है तो आपको हाइलाइटर बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आपको बहुत अच्छी तरीके से हाइलाइटर लगाना है ताकि आप आ, मतलब आपके फेस के ऊपर जो भी लाइट वगैरह पड़े तो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखे। एंड फिर से मैंने अपने नोज़ के ऊपर थोड़ा सा बस मैं बहुत लाइटली मैं कॉन्टोर कर रही हूँ ताकि मेरा नोज़ बहुत ब्यूटीफुल दिखे एंड और थोड़ा सा पतला दिखे। एंड फिर मैंने अच्छी तरीके से मैंने हाइलाइटर भी अप्लाई किया है। आप देख सकते हो कि मैं कितना ब्यूटीफुल मतलब हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ और कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। फिर मैं अपने आईज़ के कॉर्नर पे भी हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ। भर भर के आप हाइलाइटर अप्लाई करो, इससे और भी ब्यूटीफुल दिखेगा क्योंकि आपने नाइट मेकअप आप कर रहे हो।
एंड फिर मैंने अपने आइज़ के कॉर्नर पे भी अप्लाई कर लिया था। अब मैं मस्करा अप्लाई कर रही हूँ। तो अच्छी तरीके से मस्करा को मैं अप्लाई करूँगी ताकि मेरे आइज़ को और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल वॉल्यूम मिल जाए। वैसे अगर आप चाहो तो आपका आई मेकअप यहीं पे कंप्लीट हो चुका है। आप चाहो तो आप you know falsies आप स्किप भी कर सकते हो, बट अगर आप लगा लोगे तो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखेगा। एंड या आज क्योंकि नाइट मेकअप है तो लिपस्टिक को तो बोल्ड रखना ही रखना है। तो मैं काफ़ी ब्यूटीफुल इसका शेड था। ये ब्लू हेवन का लिपस्टिक है गाइज़, ये मेरा मोस्ट फेवरेट वाला ये लिपस्टिक है। आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल ये लिपस्टिक है एंड बहुत ब्यूटीफुल सा ये ये रेड नहीं है डियर, ये मेहरून कलर है।
काफ़ी प्यारा इसका शेड है डियर, बहुत ब्यूटीफुल ये लिपस्टिक है। वैसे आप लोग कमेंट करके बताना कि आप लोगों को ये कलर कैसा लगा।
तो आप देख सकते हो कि मैंने इसको बहुत अच्छी तरीके से अप्लाई कर लिया है एंड बिल्कुल भी ये आपको हैवी फील नहीं करवाता, बहुत ब्यूटीफुल ये लिपस्टिक है।
सो गाइज़ अब आप देख सकते हो मेरा मेकअप हो चुका है कंप्लीट। तो अगर आपने मेरी वीडियो यहाँ तक देखा है इसके लिए thank you so much. And अगर आप लोगों को ये मेकअप लुक पसंद आता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। तो चलिए अब मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइज़। एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये मेकअप लुक कैसा लगा। Bye guys.
अल्लाह मुझे दर्द के काबिल बना दिया, तूफान को ही कश्ती का साहिल बना दिया। बेचैनियाँ समेट गई सारे जहान की, जब कुछ न बन सका।